Hello friends, Indian Desi food में आपका स्वागत है। आज हम बहुत ही healthy Breakfast की रेसिपी लेके आए हैं। बहुत ही कम तेल घी से बन के तैयार हो जाती है, आसानी से बन भी जाती है। तो आप इसको ज़रूर ट्राई कीजिएगा। ट्राई करने के बाद अगर रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं बनाना। तो हम वेट में बेसन लिए हैं डेढ़ सौ ग्राम के करीब। इसमें डालेंगे हम दो टेबल स्पून दही, एक बड़ा साइज़ का प्याज, एक टमाटर बारीक कटा हुआ, हरी मिर्च, थोड़ा सा दरदरा किया हुआ काली मिर्च, कश्मीरी लाल मिर्च का पाउडर, थोड़ा सा स्वाद के अनुसार नमक, एक टीस्पून है सब्जी मसाला डाल के अच्छे से हम इसको घोलेंगे। एक टीस्पून इसमें हल्दी डाल दें और सबको डाल के अच्छे से मिला दें। ना ज़्यादा गाढ़ी करें ना ज़्यादा पतली। तो आप इसकी कंसिस्टेंसी देख सकते हैं। और दस मिनट इसको घोल करके और इसको सेट होने के लिए छोड़ दें। अच्छे से मिला दें सबको। अब इधर चूल्हे पे रखे हैं पैन, उसमें हल्का तेल या घी से आप ग्रीस कर दें या बीच सेंटर में रख के हल्का फैला दें। अब फैला करके ऊपर से थोड़ा सा और घी या तेल आप डाल के एक ढक्कन से आप इसको कवर कर दें। दो तीन मिनट के बाद इसको यहाँ पर फ्लेम को मीडियम रखें, हल्का ऊपर से घी लगा दें, उलट पुलट के इसको अच्छे से पका लें। तो मेरा पहला चीला बन के रेडी है। जो बचा हुआ है हम इसी तरह से इसको बना लेंगे। बनाने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, बहुत ही आसानी से बन जाती है। अब बहुत ही healthy Breakfast है। तो आप इसको मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ। आप इसको मीठी चटनी या टोमेटो केचप या ग्रीन चिली सॉस के साथ या दही में थोड़ा सा गुड़ डाल के मैं आम रखी हूँ उसके साथ सर्व करें। बहुत ही टेस्टी लगता है खाने में। तो फ्रेंड्स, आज की रेसिपी आपको कैसी लगी? अगर थोड़ी सी भी अच्छी लगी हो तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें।